देखिए, असम सरकार ने गोमांस पर बैन लगा दिया है। अब बिहार में बीजेपी मांग कर रही है कि यहाँ भी यह निर्णय लिया जाए। हमारे साथ जदयू के बड़े अल्पसंख्यक चेहरे और पार्टी के विधान पार्षद जनाब खालिद अनवर साहब हैं। असम में जो फैसला लिया गया, पहले उसको कैसे देखते हैं?
देखिए, असम के जो माननीय मुख्यमंत्री हैं Himanta Biswa Sarma, राहुल गांधी ने जो उनके साथ बेइज्जती की, उसका बदला वहाँ के गरीबों से ले रहे हैं। एक निगेटिविटी के साथ भरे हुए, नकारात्मक सोच के साथ, और ऐसी वाहियात चीज़ों में उनका टाइम ज़्यादा बर्बाद होता है जो NDA का एजेंडा नहीं है। आप beef consumption पे बैन लगा रहे हैं, पब्लिक पैलेस पे बैन लगा रहे हैं, अरे क्या मतलब है इसका? सिर्फ सुर्खियां बटोरने के लिए आप राजनीति कर रहे हैं। आपकी ज़बान से कभी कोई ऐसी बात नहीं निकलती है जिससे लगे कि एक जो है ना, आपने कोई तामीरी सोच हो, कंस्ट्रक्टिव सोच हो आपकी। ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। और गरीब क्या खाएंगे, अब क्या होगा उन गरीबों का? गरीब वहाँ मुसलमान भी हैं, आदिवासी भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं, हिंदू भी हैं, दलित भी हैं, जो सबका भोजन, सबका आहार यही है। पर क्या मतलब है, किस क्यों इस तरह की बात?
फैसले को वापस लिया जाए।
नहीं, ये फैसला सही नहीं है। ये फैसला गरीबों के लिए और NDA की सोच के मुताबिक और हम समाजवादियों की सोच के मुताबिक बिल्कुल गलत। आपके
बिहार में बीजेपी मांग कर रही है कि ये लागू हो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कुछ फ्रिंज एलिमेंट जो माननीय सीएम आसाम की सोच के हैं, वो इस तरह की बात करेंगे ही। लेकिन हम पिछले 19 साल से सरकार चला रहे हैं बीजेपी के साथ, और हमने कभी ऐसी चीज़ों पे की तरफ ध्यान नहीं दिया है और न बीजेपी को इससे कोई मतलब है। ये हेमंतो जी अलग सोच के हैं, कांग्रेस से आए हैं, और कांग्रेस ने जो उनके साथ उल्टा सीधा हरकत की, जुल्म ज़्यादती की, उसका बदला वो गरीबों से।
मतलब बिहार में कोई बैन ऐसा नहीं होगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसा सोच भी नहीं सकता।
आपको लगता है सर कि लोगों को खाने पीने की आज़ादी होनी चाहिए? सरकार को क्या मतलब है कौन क्या खा रहा है क्या पी रहा है?
देखिए, खाने की आज़ादी पे बहुत लंबी चौड़ी बहसें हुई हैं। क्या हेमंतो जी जाएंगे गोवा बैन करेंगे? आप अपने बगल में जाएंगे मणिपुर बैन करेंगे क्या? आप अपने ऊपर जरा चढ़ जाइए अरुणाचल, क्या वहाँ बैन करेंगे क्या? माने
क्या आपको लगता है इस फैसले से समाज में तनाव फैलेगा?
नहीं, तनाव तो नहीं फैलेगा, लेकिन इस फैसले से ये ज़रूर लगता है कि आसाम के चीफ मिनिस्टर एक इन इनकैपेबल इंसान है जो असम की सरकार को सही धारे पे न ले चल के उल्टी सीधी चीज़ों में लगे हुए हैं।
तो ये थे बातचीत करते हुए खालिद अनवर। कैमरा पर्सन शैलेश सिंह के साथ मैं शशांक कुमार, ABP news पटना।